हेलो एवरीवन, मैं Mithun सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले आपको यहां से कुछ इमेजेस दिखाई पड़ रहे होंगे। अब ये इमेजेस क्यों दिखाई पड़ रहे हैं? क्योंकि ये विनर्स हैं। जी हाँ, क्वेश्चन ऑफ द डे का इन्होंने सही सही आंसर करा है, इसलिए इनके नाम यहाँ पे दिख रहे हैं। अगर आप अपना नाम देखना चाहते हो आगे वाले आने वाले वीडियो में, तो आपको क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर करना है। पूरी वीडियो देखिएगा, क्वेश्चन ऑफ द डे बीच में पूछा जाएगा, आपको इसका आंसर करना है और अगले वीडियो में आपकी इमेज को दिखा दिया जाएगा। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज ना ये तीसरी क्लास है, थर्ड क्लास है, और मैंने सुबह से दो क्लासेस ऑलरेडी अपलोड अपलोड कर दी है रिगार्डिंग CURRENT AFFAIRS। तो ऐसे ही आपको बहुत सारे क्लासेस जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आता जाएगा और भी जो है फ्रिक्वेंटली वीडियोस मिलते रहेंगे। अगर आपने नोट्स वगैरह तैयार कर लिए हैं खुद से तो फिर आप मेरे नोट्स मत खरीदिए। अगर आपने नोट्स खुद से नहीं तैयार किया है तो डेफिनेटली आप 20 दिनों में क्या पढ़ने वाले आपको नहीं पता है, तो नोट्स आपको परचेज कर लेना चाहिए। 449 में नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा और 100 रुपीज़ में क्वेश्चन पेपर। तो यहाँ से मेरी ईमेल आईडी आप देख लीजिए, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, और वहाँ से आप पेपर के बारे में इंक्वायरी कर सकते हो। दो मीडियम मैंने बता दिया। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं अब बिना किसी देर के। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, what is the projected rate of GDP। देखिए जीडीपी ग्रोथ जो इंडिया की रहने वाली है, इंडियन इकोनॉमी की रहने वाली है फाइनेंशियल ईयर 2021 और 2022 के लिए, तो आईएमएफ जो है इसने क्या इसका अनुमान लगाया है आपको यह बताना है। तो देखिए यहाँ पे आंसर है 9.5%, याद रखिएगा 9.5%। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कर दो, आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या है नीचे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। आगे बढ़ेंगे और यहाँ से आप देख सकते हो आईएमएफ ने जो है 9.5 जो है ग्रोथ रेट के लिए अनुमान लगाया है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, who has been awarded the Lal Bahadur Shastri national award for excellence in 2021। देखिए लाल बहादुर लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अवार्ड किन्हें दिया गया है 2021 के लिए? तो देखिए डॉक्टर ई श्रीधरनी या फिर doctor A R Malleswar, doctor Naresh Trehan या रणदीप गुलेरिया। तो देखिए यहाँ पे ना आंसर आप देख सकते हो वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू, वेंकैया नायडू ने जो है दिया है और इसे दिया है किसे? डॉक्टर रणदीप को। और रणदीप जो है क्या है, ए आई I am S के डायरेक्टर रह चुके हैं, एक्चुअली है ये अभी राइट now. तो आंसर आपका क्या होगा, रणदीप गुलेरिया जो है राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि आप जो है, जी हाँ ये रणदीप ही है, मैं रणवीर समझ रहा था, रणदीप गुलेरिया। और इनकी इमेजेस आपने बार बार देखी होगी, पेंडेमिक जब चल रहा था, कोरोना चल रहा था, तो ये बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह किया करते थे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। देखिए आपको ये बताना है यूनियन होम मिनिस्ट्री बिगेन, और देखिए ये जो यूनियन मिनिस्ट्री है ना, इसने क्या किया है, गोरखा रिप्रेजेंटेटिव के साथ बात करनी शुरू करी है, उसे जो है इंक्लूड करना चाहते हैं मुख्य धारा में, तो वार्ता शुरू करी है। तो देखिए किसके, ये किस स्टेट से जो है ये बातें किस स्टेट के लिए है, उड़ीसा के लिए, वेस्ट बंगाल के लिए, असम के लिए या झारखंड के लिए। तो देखिए आपको जो है गोरखा रिप्रेजेंटेटिव मिलेंगे कहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो वेट ए मिनट, मैं आपको दिखा दूं, दार्जिलिंग हिल्स, यानी कि ये कहाँ पे बात हो रही है, वेस्ट बंगाल में। ये जो है आपको टेबल, जो राउंड टेबल है, यहाँ पे बातचीत हो रही है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी के साथ आपको जाना है वेस्ट बंगाल के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the government of India has accorded with which of this state to the power finance corporation limited. PCF का जो ये फुल फॉर्म है, यहाँ पे आप देख सकते हो इसे। आपको बस यह बताना है कि इंडियन गवर्नमेंट ने जो पीसीएफ के लिए कौन सा दर्जा, इसे कौन सा स्टेटस दिया है, इसे कौन सी कंपनी में इंक्लूड किया है, नवरत्न, लघु रत्न, महारत्न या भारत रत्न। तो देखिए यहाँ पे आपको राइट आंसर दिख जाएगा। यहाँ पे देखिए पीसीएफ है और इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से देख सकते हो इसे किस में शामिल किया है, वेट ए मिनट, जी हाँ, महारत्न में से शामिल किया है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ से आप देख लीजिए, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी के साथ आपको जाना है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, विच इंडियन स्टेट और UT launched a patrolling operation named operation star. देखिए ऑपरेशन जो सतर्क है, एक्चुअली मैं स्टार पढ़ लिया इसे, ऑपरेशन सतर्क जो है बिहार में, उत्तर प्रदेश में, न्यू दिल्ली में या गोवा में शुरू किया गया है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना, सतर्क जो है ये दिल्ली में शुरू किया गया है और इसमें जो है ऑपरेशन वगैरह किया जाएगा, मॉक ड्रिल वगैरह किया जाएगा और पब्लिक प्लेसेस को सेफ रखने के लिए ये किया जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, राइट आंसर आपको दिखेगा ऑप्शन नंबर सी में, न्यू दिल्ली के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the international e waste day कब मनाया जाता है, आपको ये बताना है। तो देखिए ई वेस्ट डे 14 अक्टूबर को, 13 अक्टूबर को या अक्टूबर के दूसरे बुधवार को या अक्टूबर का दूसरा गुरुवार यानी कि सेकेंड थर्सडे ऑफ अक्टूबर। तो इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से देखिए 14 अक्टूबर को ये ऑब्जर्व किया जाता है ई वेस्ट, यानी कि आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। चलिए बी के साथ आपको जाना है। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, which animal species is called as a dhole. देखिए ढोले जो है किसे कहा जाता है, एशियाई जंगली कुत्ता को, लकड़बग्घा को, एडवॉल्फ को या अफ्रीकी हाथी को। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ढोले जो है एसरोटिक वाइल्ड डॉग है। यहाँ पे आप इस कुत्ते को देख सकते हो, ये जो है इसे जो है ढोले बोला जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो गया, वाइल्ड डॉग, यानी कि यहाँ पे आपको दिखेगा option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आपको ये बताना है who has been appointed as the new adviser to prime minister Narendra Modi. Narendra Modi के नए सलाह नया सलाहकार जो है वो कौन है, राजेश भूषण, संजय शामराव धात्रे, अमित खरे या फिर विनोद कुमार पॉल। तो इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से इनकी इमेज देख सकते हो, ये हैं former IB and higher education secretary Amit Khare, इनको जो है अपॉइंट किया गया है एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर। तो ये मोदी जी को सलाह दिया करेंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो चलिए The quick points of the day की बारी है। Who has been appointed the new secretary of ministry of earth science recently? तो देखिए एम रविचंद्रन को जो है ministry of earth science recently बनाया गया है। आगे बढ़ेंगे, आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा अगला question, which country has recently unveiled the world's first automatic driverless train? तो देखिए जर्मनी ने क्या किया, बिना ट्रेन के जो है, बिना ड्राइवर के जो है ट्रेन चलेगी, बिना लोको पायलट के ट्रेन चलेगी, जर्मनी ने ये शुरुआत कर दी है। Who has recently become the youngest player in the world to score an ODI century? तो एमी हंटर जिन्होंने क्या किया है, सबसे कम उम्र में ओडीआई में सेंचुरी लगा दी है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इसे नोट डाउन कर लीजिए। और क्वेश्चन ऑफ द डे की बारी आ गई है, मैं क्वेश्चन ऑफ द डे आपके सामने पूछने वाला हूँ। आपको बस ये बताना है कि इंडिया के रॉ के अभी जो है चीफ कौन है। ये पहला क्वेश्चन, इसका जो आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। रॉ के चीफ कौन है, कमेंट बॉक्स में आप लोग इसका जवाब देंगे। चलिए, thank you so much for watching this video, have a good day.